आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो इस क्वेश्चन में मुझे दिया गया है cylindrical bucket open at top is 0.2 metre high and 0.1 in diameter. तो मुझे इस क्वेश्चन में अभी तक ये कह रखा कि मेरे को एक cylindrical bucket दी है, ठीक है, कुछ इस तरह कि एक cylindrical bucket है यहाँ पे कुछ इस तरह, ठीक है। ये बकेट है मेरी जो कि 0.2 मीटर हाई है, 0.2 मीटर हाई है और इसका जो डायमीटर है ऊपर वाले का, मतलब ये जो ऊपर वाले का बकेट है, बकेट है ऊपर वाले साइड का, इसका डायमीटर मुझे दिया गया है यहाँ पे 0.1 मीटर। तो मैं ये कह देता हूँ कि डायमीटर यहाँ पे दिया गया ऑफ द टॉप डी टी, ठीक है, वो दिया गया मुझे 0.1 मीटर और इसकी हाइट जिसको मैं स्मॉल एच से डिनोट कर देता हूँ वो दिया गया मुझे 0.2 मीटर, ठीक है, हाइट ऑफ द bucket, ठीक है, बी। तो यहाँ पे a circular hole with cross section area 1 centimetre square is cut in the centre of the bottom of the bucket. तो मैंने क्या किया, ये जो ऊपर वाला तो मैं ये वाला कह रहा हूँ, नीचे वाले साइड में क्या किया मैंने एक छोटा सा गड्ढा कर दिया और जो गड्ढा है वो सर्कल है और इसका जो इसको एरिया है वो दिया गया मुझे 1 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो सारी यूनिट्स यहाँ पे मेरी मीटर्स में है, इसको भी मैं मीटर में कन्वर्ट कर देता हूँ तो कितना आ जाएगा 1 into ten to the power minus two का होल स्क्वायर, क्योंकि सेंटीमीटर स्क्वायर है ना, तो ये आ गया ten to power minus four metre square. ये मेरा आ गया जो एरिया मैंने छोटा सा नीचे जो होल किया है उसका, ठीक है। Water flows into the bucket from a tube above it at at the rate of 1 into ten to power minus four metre cube per second. अब मैंने क्या किया, ये जो बकेट है मेरे पास, मैं इसमें पा-, कुछ लिक्विड डालने लग गया, वाटर डालने लग गया, ठीक है। एट द रेट ऑफ जो भरने का रेट है मेरा वो कितना है, 1.30 into ten to the power minus four metre cube per second, ठीक है। How high will the water in the bucket rise, ठीक है। तो मुझसे पूछा गया कि जैसे मैं पानी डाल रहा हूँ इसमें, ठीक है, तो मेरा जो पानी है वो कितना हाई जाएगा, ठीक है। तो क्या होगा, जैसे मैं पानी डालूंगा तो मेरे पास क्या है, इस जो बाल्टी है इसमें नीचे गड्ढा है तो वहाँ से तो पानी निकलेगा ही, ठीक है। तो जो मेरा फ्लो रेट होता है किसी भी वाटर का जनरल कंडीशन में, स्टेडी स्टेट या फिर कोई भी कंडीशन में, वो होता है under root two G H, ठीक है। जहाँ पे 2 डिनोट कर रहा है constant, 2 obviously G gravitational pull है और एच यहाँ पे हाइट है, ठीक है। तो ये वेलोसिटी होती है मेरे वाटर की। तो यहाँ पे मुझे इनफ्लो दिया गया है, ठीक है, और मुझे ये बताया कि गड्ढे का एरिया कितना है, क्योंकि जो होल मैंने किया है उसका एरिया पता है। तो जो आउटलेट हो जाएगा, मतलब inlet is equal to outlet होगा जनरल कंडीशंस में, ठीक है। तो जनरल इनलेट क्या है मेरे पास, क्यू, और आउटलेट क्या हो जाएगा मेरे पास, A into root two G H, जो कि मेरी वेलोसिटी है, ठीक है। कैसे, क्योंकि जो इनलेट है वो तो मेरा क्यू है जो कि है one point three zero ten power minus four, ठीक है। आउटलेट मेरा क्या आ जाएगा, क्रॉस सेक्शन एरिया से, क्रॉस सेक्शन एरिया जो मतलब जो मेरा ये, अ, मैंने होल किया है उसका एरिया इनटू मेरा जो कितनी वेलोसिटी से वहाँ से फ्लो कर रहा है, ठीक है। तो एच यहाँ पे क्या आ जाएगा, यही मुझे एच निकालना है, वाटर का कितना भरा हो कितना भरा मुझे ये निकालना है, ठीक है। तो क्योंकि मैं वैल्यू पुट कर दूंगा one point three into ten to the power minus four equals to area जो कि मुझे दिया गया है one into ten to the power minus four और उसके बाद into under root two G मैं ले लेता हूँ मान लो 10, ठीक है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर में होता है, ये भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और मुझे एच निकालना है, तो अगर मैं स्क्वायर करता हूँ दोनों साइड तो मेरे पास कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा 1.3 का होल स्क्वायर Into ten to the power minus four का होल स्क्वायर जो कि आ जाएगा eight ten to power minus eight और ये भी रूट से हट जाएगा तो ये आ गया two into ten into H तो ten to power minus eight ten to power minus eight cancel ठीक है? तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? ट्वेंटी तो ये आ गया H is equals to one point three का होल स्क्वायर अपॉन ट्वेंटी ठीक है? तो इसको मैं सॉल्व करता हूँ तो मेरे पास क्या आ जाएगा? Zero point zero eight four five metre ठीक है? तो मतलब जो मेरा हाइट है वाटर की, कितना भरा हुआ इस केस में जो मेरा वाटर फ्लो है, वो कितना भरा? सिंपली अगर मैं लिखूँ तो 8.6 सेंटीमीटर अप्रॉक्स ठीक है? मैंने सेंटीमीटर में लिखा है, ठीक है? यूनिट चेंज होगी, इसलिए मैं 8.6 लिख रहा हूँ।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।